मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वज मंगलम पुंडरीकाक्षा मंगलाय तनो हरि। नमस्कार दर्शकों, kundli darshan के इस राशिफल विशेषांक कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। जैसा कि आप सभी दर्शक देख रहे हैं, पिछले कुछ समय से 2018 का कैसा गुजरेगा साल, सभी राशि वालों का क्या होने वाला है हाल, तो इस बारे में हम राशिफल विशेषांक कार्यक्रम में अब तक मेष राशि से लेकर सिंह राशि तक वालों का राशि का संपूर्ण राशिफल हमने अपने पिछले वीडियो में बता रखा है। यदि किसी दर्शक ने अब तक हमारे पुराने वीडियो नहीं देख पाए हैं 2018 का राशिफल, तो आप नीचे देखें लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन आपको दिख रहा है, उसे आप क्लिक करें अपने जीमेल आईडी से लॉगिन करने के बाद, जिससे आपको हमारा वीडियो सबसे पहले देख सकें। जब आप सब्सक्राइब कर लेते हैं, फिर आप हमारे चैनल के होम पेज पर जाएं, फिर वीडियोज पे जाएं, तो राशिफल के अलावा भी आपको बहुत सारे आपके जीवन के उपयोगी वीडियोज हमारे इस चैनल पर मिल जाएंगे देखने के लिए। तो अब आइए जानते हैं कि कन्या राशि वालों का 2018 का क्या है संपूर्ण राशिफल और संपूर्ण गोचर फल। सबसे पहले हम गोचर की बात करेंगे कि 2018 में ग्रहों की स्थिति क्या होने वाली है, फिर हर महीने के हिसाब से राशिफल के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले कन्या राशि का गोचर फल। वर्ष भर कन्या राशि पर शनि की ढैया का अशुभ प्रभाव रहने से धन हानि तथा वृथा कलह क्लेश आदि रहने की संभावना बनती है। 3 मार्च से 8 मई तक बुध नीच राशि में तथा 23 मार्च से 14 अप्रैल के मध्य वक्री रहने से स्वास्थ्य संबंधी चिंता भी हो सकती है। तारीख 26 जुलाई से 18 अगस्त के मध्य बुध कर्क राशिगत राहु युक्त होकर वक्री रहने से आर्थिक उलझनों का सामना भी करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य की बात यदि करें तो स्वास्थ्य में भी कुछ ऊपर नीचे हो सकती है, स्वास्थ्य कष्ट का सामना भी हो सकता है। तारीख 17 नवंबर से 6 दिसंबर के मध्य बुध पुनः वक्री रहेगा। उपाय क्या करें? वर्ष भर उपाय जो आपको करना है, 7 शनिवार स्टील या लोहे की कटोरी में तेल डालें, तिल का ते-, तेल डालें और तिल का तेल डालकर उसमें आप अपने चेहरे को देख, देखें, उसमें अपना छाया देखें। उसके बाद उस तेल का आप शनि मंदिर में जाकर दान करें। ऐसा 7 शनिवार कम से कम करें तो निश्चित रूप से आप इस वर्ष में गोचर के कुप्रभाव से बच सकते हैं, क्योंकि शनि के ढैया का आपको उपाय करना चाहिए। और यदि आप शनि के ढैया का विशेष उपाय करते हैं, पीपल के वृक्ष में जल डालते हैं शनिवार के शनिवार या प्रतिदिन, तो भी आपको विशेष लाभ होने वाला है। अब आइए जान लेते हैं कि जनवरी के महीने में कन्या राशि वाले का राशिफल क्या कहता है।
कन्या राशि वाले जनवरी के महीने में शनि की ढैया के फलस्वरूप बनते हुए कार्य में विघ्न बाधा, मानसिक तनाव, मन में अशांति एवं असंतुष्टता बनने के संकेत दिखाई देते हैं। परिवार में बेवजह का तनाव एवं उलझनों का सामना आपको करना पड़ सकता है। नौकरी व्यवसाय के क्षेत्र में उन्नति एवं प्रगति के अवसर लेकिन प्राप्त होने के भी संकेत हैं, परंतु उनका यथोचित लाभ आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा इसमें संशय की स्थिति हो सकती है। तो इसलिए जरूरी है अवसर को पहचान कर आप इस शुभ अवसर को निश्चित रूप से शुभता में बदल दें। उपाय क्या करें? उपाय 14 जनवरी को आप ब्राह्मणों को भोजन कराएं, कन्या को भोजन कराएं। निश्चित रूप से जनवरी का महीना आपके लिए शुभ होने वाला है। फरवरी के महीने की यदि बात करते हैं तो बुध अस्त रहने से बनते हुए कार्यों में विघ्न बाधाएं, स्वास्थ्य में विकार, पारिवारिक उलझने एवं व्यवसायिक परेशानियों में वृद्धि होने के आसार नजर आते हैं। शत्रु भय एवं अपने भी परायों जैसा व्यवहार करें ऐसा भी कुछ हो सकता है। कोई ना कोई समस्या अवश्य बनी रहेगी। तो फरवरी का महीना भी बहुत ज़्यादा उत्तम नहीं है इस वर्ष कन्या राशि वाले के लिए। तो आपके लिए वही उपाय जो गोचर के लिए मैंने बताया था कि शनि का उपाय करना निश्चित रूप से जरूरी है। आप पीपल के वृक्ष में जल अर्पित करें, तिल के तेल का दीपक जलाएं और शनि के बीज मंत्र ओम प्राम प्रेम प्रोम सह शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप किया करें, जिससे आपको लाभ मिलेगा। अब आइए जान लेते हैं मार्च के महीने में। मार्च के महीने में बुध शुक्र योग सप्तमस्थ होने से यद्यपि शत्रु भी आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं, प्रबल हो सकते हैं। नौकरी में परिवर्तन का विचार आपके अंदर आ सकता है और परिवर्तन होने के कुछ संकेत भी हैं, परंतु क्रय विक्रय के कार्यों में अकस्मात धन लाभ के योग बनते हैं। विघ्नों के बावजूद भी आपके आय में वृद्धि होगी, परंतु बुध नीचस्थ होने से स्वास्थ्य में कष्ट, वृथा भाग दौड़ एवं मन अशांत रहने के कुछ संकेत भी हैं। तो उपाय क्या करें? मार्च के महीने में हनुमान चालीसा का पाठ करना आपके लिए अत्यंत उत्तम रहने वाला है। अप्रैल के महीने में व्यवसाय के क्षेत्र में अनेक प्रकार के उतार चढ़ाव, परिवर्तन एवं संघर्ष के हालत का सामना आपको करना पड़ सकता है। तारीख 15 से बुध मार्गी होने से अकस्मात से धन लाभ के योग बन सकते हैं। सभी कार्य और सभी मार्ग आपके सुलभ हो जाएंगे। विद्या में सफलता की प्राप्ति होगी तथा कुछ उत्साहवर्धक स्थितियां भी आपको बन सकते हैं। यहाँ तक कि पिछले किए हुए प्रयासों का और महत्वाकांक्षा का भी पूर्ति होने का समय अब मिलने वाला है।
उपाय क्या करें? उपाय आपके लिए हनुमान चालीसा इस महीने में भी जारी रखना है। अप्रैल के महीने में आपको जो सबसे ज़्यादा मैंने आपको बताया कि इस उपाय को निश्चित रूप से करें। अब आइए जान लेते हैं मई के महीने में। मई के महीने में पूर्वार्ध भाग में कुछ सोची हुई योजनाओं में आंशिक सफलता मिलने के योग बनते हैं। शुभ मंगल कार्यों में खर्च आपके पैसे हो सकते हैं। उत्तरार्ध भाग में आय एवं सुख साधनों में वृद्धि के साथ साथ विदेशी कार्यों में भी प्रगति होगी। यदि आप फॉरेन जाना चाहते हैं तो निश्चित रूप से फॉरेन जाने के लिए भी योग बनता है, परंतु स्वास्थ्य कुछ ढीला पड़ने के संकेत हैं, मानसिक तनाव हो सकता है। अब इस महीने उपाय क्या करें? उपाय निश्चित रूप से यदि इस महीने आप करना चाहते हैं तो बजरंग बाण का पाठ किया करें। अब आइए जानते हैं जून के महीने में। जून के महीने में बनते हुए कार्यों में अड़चने, परिवार संबंधी चिंता एवं मानसिक तनाव रहने की स्थिति उत्पन्न होती है, परंतु निर्वाह योग्य धन की प्राप्ति होती रहेगी। शनि ढैया के कारण शारीरिक कष्ट, मानसिक तनाव एवं स्वास्थ्य के हानि के भी योग दिखाई देते हैं तथा विभिन्न प्रकार की परेशानियां, उलझनों का आपको सामना करना पड़ सकता है। महामृत्युंजय का मंत्र जाप करना आपके लिए अत्यंत लाभदायक रहने वाला है। जुलाई के महीने में जानते हैं राशिफल। बुध लाभ स्थान में राहु युक्त होने से कार्य क्षेत्र में महत्वपूर्ण लोगों के साथ मिलेंगे, संपर्क बढ़ेंगे, नवीन कार्य की योजना बनेगी, परंतु क्रियान्वयन में अभी विलंब रहेगा। मासांत में अर्थात कि महीने के अंत में आर्थिक उलझने, खर्च अधिक, घरेलू परेशानियों के कारण मन में अशांति एवं असंतुष्टता बनने के भी संकेत दिखाई देते हैं। तो जुलाई के महीने में आप एक कार्य करें कि माता लक्ष्मी जी को संध्या काल में घी का दीपक जलाएं और कोई भी सफ़ेद मिष्ठान प्रसाद में भोग लगाएं। अब जानते हैं अगस्त के महीने में। अगस्त के महीने में कार्य एवं व्यवसायिक क्षेत्रों में संघर्षपूर्ण परिस्थितियों का सामना करना हो सकता है। भाग्य शुक्र कन्या राशिस्थ ही होने से बेवजह का भाग दौड़, वाहन आदि के सुख एवं भौतिक कार्यों पर धन का खर्च भी अधिक होने के संकेत दिखाई देते हैं। शनि के ढैया के कारण मन अशांत, असंतुष्ट एवं संतान संबंधी चिंता उत्पन्न हो सकती है। उपाय उपाय आपके लिए यदि आप कर सकते हैं तो दशरथ कृत शनि स्तोत्र का पाठ करना आपके लिए अत्यंत उत्तम रहने वाला है। सितंबर के महीने में पूर्वार्ध में ही सूर्य बुध का संचार द्वादश होने से आय के साधनों में वृद्धि के साथ साथ खर्च भी अधिक रहेंगे। दूर की यात्रा, स्वास्थ्य ढीला, सिर दर्द, आंखों में कष्ट के कारण आपको परेशानी हो सकती है। क्रोध पर काबू करें, क्रोध को पालना सीखें। क्रोध अधिक रहने के योग बनते हैं। क्रोध के कारण कोई बना हुआ कार्य आपको बिगड़ सकता है। हाथ में आया हुआ मौका हाथ आपके हाथ से निकल सकता है। उत्तरार्ध भाग में लाभ की दृष्टि से शुभ रहेगा। अब उपाय क्या करें? उपाय आपके लिए सितंबर के महीने में निश्चित रूप से महादेव की पूजा अर्चना करना आपके लिए बहुत लाभदायक रहने वाला है। तो आइए जानते हैं अक्टूबर महीने। अक्टूबर महीने में सूर्य बुध योग होने से बिगड़े हुए कार्यों में सुधार होने के संकेत हैं। धन लाभ एवं प्रगति के मार्ग प्रशस्त होंगे। उत्तरार्ध भाग में भी मिश्रित फल मिलेंगे। अत्यधिक परिश्रम करने पर भी मनोअनुकूल लाभ में कुछ कमी रहने के संकेत दिखाई देते हैं। निकट के बंधुओं से अर्थात कि आपस के लोगों से कुछ तनाव की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। तो अब आइए जानते हैं कि उपाय क्या करें। उपाय अक्टूबर के महीने में निश्चित रूप से माँ दुर्गा दुर्गा रानी का पूजन करना आपके लिए अत्यंत ही लाभदायक रहने वाला है। तो अब जानते हैं नवंबर के महीने में किस प्रकार से आपका राशिफल क्या कुछ बदलने वाला है। मास के आरंभ से ही संघर्ष के बावजूद निर्वाह योग्य आय के साधन बनने के संकेत हैं। सूर्य शुक्र का योग तृतीयस्थ शुक्र वक्री तथा मंगल की अष्टमस्थ दृष्टि होने से मानसिक तनाव एवं घरेलू उलझने बढ़ने के संकेत दिखाई देते हैं। अत्यधिक परिश्रम करने पर धन लाभ का योग है, लेकिन क्रोध कम करें, क्रोध अधिक होने के भी संकेत हैं। उपाय क्या करें? उपाय सबसे ज़्यादा जरूरी है नवंबर के महीने में माता लक्ष्मी का पूजन आप करें। वही उपाय जो मैंने बताया था, पुनः उसी उपाय को दोहराएं और माता लक्ष्मी के आगे घी का दीपक लगाएं। दिसंबर के महीने में जान लेते हैं कि कन्या राशि वालों का क्या होने वाला है राशिफल का हाल। बुध तृतीय भाव में सूर्य युक्त होने से स्वास्थ्य में गड़बड़, व्यवसायिक उलझने बढ़ने के संकेत, साझेदारी के कार्यों में हानि एवं चोट आदि का भय रह सकता है। शत्रु आपको नुकसान पहुंचा सकता है। क्रोध की अधिकता एवं जल्दबाजी में लिए गए निर्णय आपको हानि पहुंचा सकता है। तो कोशिश करें सावधान रहें, सुरक्षित रहें, जिससे आप अपने और पराये के बीच में अंतर जान सकें। सावधान जरूर रहें, क्योंकि इस महीने में कोई अपना, कोई करीबी या कोई शत्रु आपको नुकसान पहुंचाने की पूर्णतः चेष्टा कर सकता है। तो आपने देखा कि किस प्रकार से कन्या राशि का जनवरी से लेके दिसंबर का राशिफल क्या कुछ कहता है और गोचर फल क्या बदल बदलता है। तो यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे देखें लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे क्लिक करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, जिससे आपको ऐसे ही वीडियो देखने को प्रतिदिन मिलता रहे। तो फिर मिलेंगे अगली राशि को लेकर अगले एपिसोड में। तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे।
क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।